ओके, लास्ट की कुछ वीडियोस में हमने डिस्कस कर लिया है अपनी network Topologies को, राइट है ना। तो हम bus topology, ring topology, star, mesh, tree, hybrid वगैरह वो सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं ना। तो अभी अगर आप देखोगे तो हमने क्या किया था, कोई भी टोपोलॉजी मान लो कि जिसमें पॉइंट टू पॉइंट मान लो भाई दो डिवाइस डायरेक्टली एक दूसरे से जुड़े हों, या फिर एक बैकबोन बस केबल यूज करके और उस पर टैप्स एंड कनेक्टर यूज करके आपने चाहे अपनी बस टोपोलॉजी बनाई हो, इस पे कुछ डिवाइसेस थे। फिर आपने चाहे एक रिंग टोपोलॉजी बनाई हो जिसमें ब्रॉडकास्ट नहीं रहता था आपका और इस तरह से फर्स्ट टू लास्ट एक क्लोज लूप में डिवाइसेस जुड़े रहते थे, या फिर आप स्टार टोपोलॉजी का यूज कर लो, ठीक है, जिसमें एक सेंट्रल डिवाइस था, हब, स्विच, ब्रिज वगैरह, और उसके ऊपर आपने मल्टीपल डिवाइसेस लगा दिए थे, ठीक है। ट्री में फिर आप क्या करते हो कि एक आपने बस ले ली और उसको स्टार के ऊपर लगा दिया। हाइब्रिड में आपने तीन चार टोपोलॉजी एक साथ यूज कर ली। The point is you are creating a network, चाहे कोई मर्जी टोपोलॉजी का यूज कर रहे हो आप, छोटे से लेके बड़े स्केल तक का network आप बना रहे हो, तो उसी के लिए हमने टोपोलॉजी यूज करी है। अब इसी के ऊपर एक अगला टॉपिक है Network इम्प्लीमेंटेशन टाइप और आर्किटेक्चर, कि जो network बना रहे हैं हम, हमने जो डिवाइसेस लगा दी, अब पावर जो है network में डेटा की, ट्रांसमिशन की, वो कहाँ रखना चाहते हो आप? भाई आपने बोल दिया कि let's say आप स्टार टोपोलॉजी, एक एग्जांपल लेके चलता हूं मैं और उसी से हम समझ लेंगे। स्टार टोपोलॉजी क्या किया आपने, ऐसे एक स्विच लेके और एक लोकल एरिया network बना दिया और let's say जिसमें दस बीस डिवाइसेज हैं, और इस तरह से कनेक्ट कर दिए, ठीक है। तो अब आपका काम ऐसा, हम मान लीजिए आपका एक छोटा सा ऑफिस है जिसमें आपको मल्टीपल डिवाइसेस में डेटा ट्रांसफर करना पड़ता है कि भाई इसको इस पे डेटा ट्रांसफर करना पड़ रहा है, इसको इससे हो सकता है, इसको इससे हो सकता है ना, इस तरह से डेटा इधर उधर करना है आपको डिवाइस टू डिवाइस। तो या तो ऐसा रहे भाई आपने ना इस पे भी सारा डेटा रख दिया, इस पे भी सारा डेटा रख दिया, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, जितना भी डेटा था, अब कोई किसी से भी मांगे, किसी को भी देना हो तो वो डेटा ऐसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो हर एक को इक्वल प्रायोरिटी एंड राइट्स है डेटा सेंड एंड रिसीव करने के, हर एक को, ठीक है। हर कोई किसी भी टाइम पे डेटा सेंड एंड रिसीव भी कर सकता है। चलो जी, एक तो ये तरीका होता है network में इंप्लीमेंट करने का, network बनाने का, जिसको हम बोलते हैं peer to peer network type, peer to peer implementation. दूसरा कौन सा होता है कि आप सेम network में क्या करो कि एक डिवाइस को क्या बना दो आप, सर्वर बना दो। सर्वर मीन्स विच सर्व, जो जैसे बोलते हैं ना सिविल सर्वेंट कोई आईएएस आईपीएस ऑफिसर है, वो सर्विस करते हैं लोगों की, पब्लिक की, कंट्री के ना, दे सर्व, सेवा करते हैं। ऐसे ही हमने यहाँ पे भी क्या कर दिया, एक सर्वर बना दिया, एक नॉर्मल वो भी पीसी हो सकता है, जैसे ये पीसी है ना, मैंने थोड़ा सा इसको ये शेप अलग बना दी, but it can be a PC also, वो हम करेंगे डिस्कस आगे। बट इस पीसी को हमने सॉफ्टवेयर में, देखो इस पे ऑपरेटिंग सिस्टम हम जब डालेंगे, तो जब मैं आपको network कंपोनेंट पढ़ाऊंगा उसमें एक होता है आपका सॉफ्टवेयर में ऑपरेटिंग सिस्टम। तो एक क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो इन पे आपने client operating system for example डाल रखा है, और यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर की, ठीक है, कि भाई जो बाकी यूजर्स हैं वो सारे हमने क्या कर दिया, नॉर्मल क्लाइंट्स पीसीज रखे हैं। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो डेटा शेयर करवाना था आपको वो हर एक पे नहीं रखोगे आप ना, वो डेटा सिर्फ एक ही लोकेशन पे रखोगे। कौन सी लोकेशन पे? आपके सर्वर पे। देखो जी सारा डेटा कहाँ रख दिया, सर्वर पे। और अब किसी को भी डेटा चाहिए होगा ना, वो एक दूसरे से नहीं मांगेंगे ना, क्योंकि उस पर तो है ही नहीं डेटा। किससे मांगेंगे डेटा? वो आपके सर्वर से। तो किसी को भी डेटा चाहिए होगा, they will ask to the server. अब यहाँ से एक बात जो क्लियर करनी है, दो बातें एक्चुअली। सबसे पहली तो अगर आप हर किसी पे डेटा रखोगे तो हर किसी पे आपको पावरफुल कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल हार्ड ड्राइव सबके पास ज्यादा साइज की होनी चाहिए। यहाँ पे सिर्फ सर्वर के पास हार्ड ड्राइव अगर ज्यादा साइज, मान लो इसके पास दस टीबी है, नॉर्मल के पास एक एक टीबी की है चलेगी, तो यहाँ पे सबके पास दस दस टीबी की होनी चाहिए। देखो जी कॉस्टिंग बढ़ गई आपकी। एक तो यहाँ से एक चीज ये क्लियर हो रही है कि यहाँ हर किसी को आपको पावरफुल एंड स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा, यहाँ पे सिर्फ एक सर्वर को आपको पावरफुल एंड स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा। और यहाँ पे सिर्फ ये तो हार्ड ड्राइव की बात की मैंने, सीपीयू भी इसमें आ गई, आ गया, रैम भी इसमें आ गई, तो हर कहीं हार्डवेयर पावरफुल कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पे सिर्फ किसमें, सर्वर। तो सर्वर्स उन्हीं डिवाइसेस को बोलते हैं जिनकी hardware and software configuration powerful होती है in comparison to other clients. तो हार्डवेयर तो मैंने बता दिया, सॉफ्टवेयर में क्या, जैसे मैंने लिखा इसमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम चलेगा आपका, क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम। तो जो विंडोज 10 है, 11 है, ये सब 7 और वो सब हुआ करती थी, वो क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम है, मीन्स वो जो क्लाइंट पे रन करने के लिए बनते हैं। फिर होते हैं नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे विंडोज सर्वर 2020 है, 23 है, 16 है, लिनक्स के सर्वर हैं, वो अलग से ही ऑपरेटिंग सिस्टम आते हैं। जैसे विंडोज इंस्टॉल करते हैं ऐसे ही वो भी इंस्टॉल होते हैं, बट उनके अंदर सिक्योरिटी के पैरामीटर ज़्यादा होते हैं, फीचर्स ज़्यादा होते हैं, रोल्स कॉन्फ़िगर कर सकते हो आप किसी भी तरह का सर्वर। जैसे हम आगे बढ़ेंगे भाई सर्वर कई तरह के हो सकते हैं। सो द पॉइंट इज कि मेजर डिफरेंसेस क्या हुए, पहला तो कि इसमें सिर्फ सर्वर के पास सारे राइट्स रहेंगे और सर्वर के पास ही सारा डेटा रहेगा, बाकियों को इससे लेना पड़ेगा। इनमें हर एक अपने आप में सर्वर है, हर एक अपने आप में क्लाइंट है, ठीक है। एक तो ये डिफरेंस हुआ। और दूसरा क्या रहा आपका भाई, हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन, कॉस्ट, ये क्या पड़ेगा आपको, Costly in the long run, ये आपको कॉस्टली पड़ेगा सिर्फ शुरू में सेटअप करते हुए, बाकी इसका मैनेजमेंट आसान है। और दूसरी क्या बात है इसमें, सेंट्रलाइजेशन, इसमें सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल नहीं है। कोई कंपनी चाहती है कि ये क्लाइंट ये डाउनलोड कर पाए ना कर पाए, उस तरह के कंट्रोल लगाने हैं तो आप Peer to Peer में नहीं लगा सकते, आप क्लाइंट सर्वर में वो कंट्रोल लगा सकते हो। इसी की फिर फ्लिप साइड क्या है कि भाई आप अगर ऐसा सेटअप चाहते हो जहाँ पे सबको इक्वल राइट्स हो, तो यहाँ पे आप जाओगे ना कंपनीज में, जब ये चीज फेस करोगे, आपको कंपनी से कोई लैपटॉप मिला है फॉर एग्जांपल, तो आप उसमें ऐसा नहीं कि कुछ भी कर पाओगे, सारे कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम डाल लो, कोई भी गेम चला लो, सॉफ्टवेयर चला लो, नहीं, जो वो अलाउ करेंगे वही सारी चीजें। तो I guess ये बात आपको एक मोटे तौर पे क्लियर होगी होगी क्लाइंट सर्वर और आपके क्या बोलते हैं Peer to Peer network के बारे में। ओके, तो क्लाइंट सर्वर और Peer to Peer, ये जो नेटवर्क इंप्लीमेंटेशन आप लैन में भी कर सकते हो और वैन में भी कर सकते हो। लोकल एरिया network भी आप दोनों में से किसी को यूज करके बना सकते हो और वाइड एरिया network भी आप दोनों में से किसी को यूज करके बना सकते हो। Peer to Peer की सिर्फ जो स्पेसिफिक एप्लीकेशंस हैं, एडवांटेजेस हैं, उन्हीं के लिए यूज करते हैं, वैन में हो चाहे लैन में हो। तो अक्सर अक्सर आपको जो नेटवर्क्स देखने को मिलेंगे मोस्ट कॉमन, इंटरनेट भी जिनमें से एक है वो क्लाइंट सर्वर, इंटरनेट भी क्लाइंट सर्वर बेस है, ठीक है। लैन में भी आपको ऑलमोस्ट जब कंपनी लेवल पे जाओगे तो सारे क्लाइंट सर्वर बेस ही मिलेंगे, ठीक है। ये ज्यादा एप्लीकेशन है इसकी। वैन में आपको क्लाइंट सर्वर सॉरी वैन में Peer to Peer का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। आप में से जो लोग टोरेंट से मूवी या गेम वगैरह डाउनलोड करते होंगे उनको मे भी इसका आइडिया हो, नहीं है तो मैं बताता हूँ कि वैन में Peer to Peer एप्लीकेशंस चलती है, like BitTorrent. BitTorrent client server पे नहीं चलता, वो तुम्हारा Peer to Peer पे चलता है, ठीक है। वो मैं बताता हूँ तुम्हें, एक बार ये थ्योरी देख लो कि ये लैन के बारे में है। और application make use of direct communication between pair of connected hosts, ठीक है। पीयर्स होते हैं सब इसके अंदर और एक दूसरे से बात करते हैं, ठीक है। हाँ, traffic intensive applications are based on P to P, ये मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। ये किसका एग्जांपल था Peer to Peer में? लैन का। ये अभी किसमें है? वैन। हाँ, ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ लिमिटेशन। चलो एक बार ये बताता हूँ आपको मैं कैसे काम करता है कि हमारा जो बिटोरेंट वगैरह से जब आप डेटा डाउनलोड करते हो ना, कैसे होता है, कैसे ये फास्ट होती है। एक प्रोटोकॉल होती है बिटोरेंट है ना, जिसपे ये काम करता है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप नॉर्मली देखोगे ना, जब क्लाइंट सर्वर की बात करते हो तो फॉर एग्जांपल एक मूवी पड़ी हुई है, ठीक है, और वो मूवी पड़ी है किसी भी वेबसाइट के उस सर्वर पे, और ये आपकी टेन जी बी की कोई मूवी या गेम कुछ भी हो सकता है। तो नॉर्मली क्या होता है, अगर आप क्लाइंट सर्वर की बात करोगे, इंटरनेट के थ्रू पूरी दुनिया के ये जो कंप्यूटर्स हैं ये जुड़ेंगे इस सर्वर से, रिक्वेस्ट भेजेंगे, हमें ये डाउनलोड करना है और वो सब, और फिर क्या होगा, वो डाउनलोड हो पाता है, ठीक है, फिर इसको ये भेजता है डेटा, ऐसा होता है। लेकिन इसके लिए सोचो आपको ना ये जो सर्वर है ये कितना पावरफुल होना चाहिए सेंट्रल में। अगर मिलियंस रिक्वेस्ट इसके पास आती है तो इतना पावरफुल हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर इसका होना चाहिए, ठीक है। ट्रैफिक इंटेंसिव, इंटेंसिटी जो है उसको ये बियर कर पाए, झेल पाए। ऑन द अदर हैंड आपका जो क्या बोलते हैं Peer to Peer वाला है, ये क्लाइंट सर्वर की बात करी मैंने ना, एक सर्वर था बीच में और बाकी दुनिया भर के जो इंटरनेट यूजर थे वो क्लाइंट्स थे जिनको मूवी गेम डाउनलोड करने थे। अभी क्या है, अगर कोई गेमिंग सर्विस काम करती है आपके Peer to Peer पे, लेट्स से कोई फिल्म है, फिल्म जैसे पायरेट बे और कोई भी ऐसा है जो आपको बिटटोरेंट से एक्सेस देता है, वो लीगल है इलीगल है उसकी पचड़े में नहीं पड़ रहे हम, बट वो काम कैसे करता है मैं सिर्फ वो क्लियर करना चाह रहा हूँ आपको। यहाँ पे उन्होंने क्या कर दिया, एक बार वो मूवी डाल दी, ठीक है, मान लो गेम डाल दी टेन जीबी की, ठीक है, एक यूजर आया तो इसने क्या करा, इसको डाउनलोड कर लिया, तो अपने यहाँ पे रख लिया इसने डाउनलोड करके, ठीक है जी। फिर और यूजर जब आते हैं तो वो अब इससे डाउनलोड नहीं करते सारा, मान लो टेन जीबी का जो पूरा पोर्शन था वो दुनिया भर के अब अलग-अलग कंप्यूटर के अंदर हो चुका है डाउनलोड, ठीक है। बिल्कुल आसान से आसान लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अब वो टेन जीबी को एक सर्वर से नहीं उठाते। मान लो कोई नया बंदा आया, उसको अब डाउनलोड करना है टेन जीबी, तो वो कुछ पार्ट यहाँ से उठा लेगा, कुछ यहाँ से उठा लेगा। एंड हाँ, ऐसा होता है आपके लैपटॉप से फाइलें जाती हैं दूसरों के पास, क्योंकि आप भी तो दूसरों से ले रहे हो, ठीक है। This is how BitTorrent protocol work basically, ठीक है। बट मैं अभी इतना डिटेल में नहीं बताना चाह रहा आपको चीजें, बट जस्ट क्लियर कर रहा हूं कि वैन में अपनी एप्लीकेशंस है Peer to Peer networks की। अदरवाइज ऑलमोस्ट सारे जो नेटवर्क्स चलते हैं वो आपके चलते हैं क्लाइंट सर्वर। इंटरनेट भी अगर कोई पूछे क्लाइंट सर्वर बेस चलता है, ठीक है। तो ये देख लेना एक बार आप, ये सारी बातें मैंने आपको बता दी है ऑलमोस्ट। कॉस्ट का है, peer to peer initial expense कम है, सिंपल सेटअप से काम चल जाएगा, नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे मैंने बताया था क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम से चल जाएगा, थोड़ी बहुत चेंजेस करने हैं आपको शेयरिंग वगैरह की। एंड डिसेंट्रलाइज है आपका, ये मैंने बताया था, हर किसी के पास सारे इक्वल राइट्स हैं, अगर वो आपको चाहिए हो वैसा ही आप चाहते हो तो ठीक है, अदरवाइज कोई सिक्योरिटी वगैरह इसमें नहीं होती। सर्वर क्या होते हैं बता दिया मैंने आपको, और कई तरह के सर्वर हो सकते हैं हमारे पास कि आ, अगला सेक्शन जब हमारा आएगा Components ऑफ नेटवर्क इंटरनेट, उसमें सर्वर को थोड़ा और डिटेल में मैं बताऊंगा, तो चलो यहाँ पे हम नहीं टच करते हैं इस पार्ट को। तो क्लाइंट सर्वर लैन वैन, ये क्या आगे पीछे कर दी क्या मैंने?
चलो देख लेना यार आप, है ना, मैं इसको करता हूँ ठीक, नोट्स में ठीक कर देंगे इसको, ठीक है। एडवांटेज है तो Client server network की एडवांटेज क्या है तुम्हारी, सेंट्रलाइज है बिल्कुल। सेंटर कहाँ है हमारा, सर्वर पे, वहाँ से आप सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हो। स्केलेबल है, जितने मर्जी आप इसमें डिवाइसेस ऐड करते जाओ करते जाओ। तो लेट्स से अब सर्वर, अ, क्या हो रहा है कि हार्ड ड्राइव कम पड़ रही है और आपके क्लाइंट बढ़ रहे हैं, तो सर्वर पे क्या करो आप, हार्ड ड्राइव बढ़ा दो। तो हार्ड ड्राइव आपको देखो एक डिवाइस पे बढ़ानी है सिर्फ सर्वर पे, Peer to peer में क्या करना पड़ रहा था, हर किसी पे बढ़ानी पड़ती है आपको, ठीक है। तो इट मेक सेंस, फ्लेक्सिबल है ऑब्वियसली, यही रीजन देख लो फ्लेक्सिबल का। एक्सेसिबिलिटी है, रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं हम सर्वर को कहीं से भी, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम से, मोबाइल से कर लो, लैपटॉप से कर लो, एंड्रॉयड से कर लो, मैक से कर लो, आईफोन से, सब। एक्सपेंसेस, इनिशियल इन्वेस्टमेंट देखो जी है बिल्कुल, ये डिसएडवांटेज है यहाँ पे। मेंटेनेंस ऑब्वियसली जब आप देखो ये कॉम्प्लेक्स हो जाता है network क्लाइंट सर्वर वाला, तो फिर सर्वर्स को हैंडल, जैसे network को हैंडल मेंटेन एंड कॉन्फ़िगर करने के लिए नेटवर्क इंजीनियर्स चाहिए होते हैं, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर्स चाहिए होते हैं, ऐसे ही सर्वर्स पे फिर काम करने के लिए सर्वर इंजीनियर्स और सर्वर एडमिनिस्ट्रेटर्स चाहिए होते हैं। तो वो कॉस्ट है ऑब्वियसली, रनिंग कॉस्ट भी है, इनिशियल कॉस्ट भी है। सर्वर पे सारा network डिपेंड करता है, आपका सर्वर पे कुछ हुआ तो आपने अक्सर सुना होगा पहले, अब तो खैर ऐसा नहीं है कि बीएसएनएल के ज़्यादा नंबर्स होते थे ना और रिचार्ज करवाने जाते थे, एक बड़ा ही कॉमन सा जवाब सुनने को मिलता था सबको कि यार अभी नहीं होगा, थोड़ी देर में आना, सर्वर डाउन है, सर्वर स्लो है। तो वो डिपेंडेंस है आपका सारा सर्वर के ऊपर। तो हम आगे पढ़ेंगे, आगे चीज़ों को जब क्लियर करेंगे कि इसका सोल्यूशन भी है हमारे पास, बट अगेन उससे भी कॉस्ट ऐड होती है कि एक सर्वर का बैकअप सर्वर लगा दो, ठीक है, तो अगेन वो कॉस्ट ऐड करेगा, फिर वो एक अलग डिसएडवांटेज हो जाएगी। चलिए जी, आई गेस इस वीडियो में इतना काफ़ी है हमारा। तो हमने डिस्कस किया है client server architecture and peer to peer architecture in both LAN and WAN. कोई अब आपकी क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, फीडबैक है, तो most welcome in the comments. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye bye.